हसती है तो कंट्रोल नहीं करपाती खुद पर चॉकलेट से जादा वो मीम पसंद करती है खुश होती है तो गालियां देती है उदास होती है तो चुप हो जाया करती है मुझे उसकी चुपी से डाल रहता है पुछ जैसे लोगों को हमेशा मुस्कुराते रहना चाहिए ताकि दुनिया में खुशियां बनी रहे बच्पन से लेकर अब तक बहुत से चीज़ें बदल रहे हैं जैसे जब छोटे थे तो घरवाले या महमान जब हमें पैसे देते थे तो बड़ी खुशी होती थी कि चलो यार खर्च कर लेते हैं फिर उम्र बढ़ने के साथ जब बेरोजगारी का दोरा है तो घरवालों से दुबारा पैसे मिले तो इस बार वो खुशी नहीं थी आखों में एक शर्म थी और मन में पूच